हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हो REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के इस वीडियो में आपके लिए लाई हूँ कक्षा पाँच हिंदी व्याकरण मंजरी का पाठ नंबर बारह, विराम चिन्ह के प्रश्न अभ्यास। तो बच्चों, इसकी पिछली वीडियो में हमने विराम चिन्ह के बारे में पढ़ा और समझा था। आज हम इसमें इसके प्रश्न अभ्यास को करेंगे। तो आप सभी अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। इस वीडियो के अंत तक आपको इस पाठ से संबंधित संपूर्ण प्रश्न अभ्यास देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले इसमें बहुविकल्पी प्रश्न है, यानी इसमें ऑप्शनल क्वेश्चन है, चार ऑप्शन दिए रखे हैं, इसमें जो सही ऑप्शन है हमको सही का निशान लगाना है। तो क अल्प विराम चुनिए। तो बच्चों अल्प विराम ये रहा, जिसको हम कॉमा भी बोलते हैं। तो क का पहला सही है, सही का निशान लगाना है इसमें। ख योजक चिन्ह चुनिए। तो बच्चों योजक चिन्ह ये फोर्थ वाला है, तो ख का चौथा सही है। ग ये जो सिंबल दे रखा है इस चिन्ह को क्या कहते हैं? तो ग इसको कहते हैं प्रश्नवाचक चिन्ह, तो ग का तीसरा सही है। घ निदेशक चिन्ह चुनिए। तो निदेशक चिन्ह ये रहा बच्चों, घ का पहला सही है। अंगा इनमें विराम चिन्ह नहीं है, तो इनमें कौन सा विराम चिन्ह नहीं? तीसरा, तो इसमें अंगा का तीसरा सही है। नेक्स्ट है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, उचित मिलान कीजिए। तो यहाँ पे ये जो विराम चिन्ह दे रखे हैं, यहाँ पे इनका नाम है, तो इनके नामों से विराम चिन्हों को मिलाना है। तो क उद्धरण चिन्ह है, तो क को थर्ड से मिलाना है। ख पूर्ण विराम, तो ख को फिफ्थ से मिलाना है। अंगा विस्मयादिबोधक चिन्ह, तो ग ग विस्मयादिबोधक चिन्ह, तो ग को सिक्स से मिलाना है। घ योजक चिन्ह, तो घ को सेकंड से मिलाना है। अंगा निदेशक चिन्ह, तो अंगा को फोर्थ से मिलाना है। च कोष्टक, तो च को फ़र्स्ट से यानी पहले से मिलाना है। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट लघु उत्तरी प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में उचित विराम चिन्ह लगाकर वाक्य पुनः लिखिए। तो यहाँ पे ये वाक्य दे रखे, इसको हमें फिर से विराम चिन्ह लगाना है उचित जगह पर, फिर वाक्य को पूरा करना है। तो हमने यहाँ पे अरे, अरे जो है विस्मयादिबोधक शब्द है, तो इसके सामने विस्मयादिबोधक चिन्ह लगेगा। फिर तुम कब आए, इसमें प्रश्न किया गया, इसलिए यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा। छोटी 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 दो, दो जो समान शब्द है, इसके बीच में योजक चिन्ह लगेगा। फिर बात मत पर रूठा मत करो, तो बात पर रूठा मत करो, वाक्य पूरा होने पर यहाँ पे हम पूर्ण विराम लगाएँगे। वाह, वाह बच्चों विस्मयादिबोधक शब्द है, जिससे हमें खुशी के प्रकट होने का भाव यहाँ पे पता चला, इसलिए यहाँ पे विस्मयादिबोधक चिन्ह लगेगा। तुमने तो कमाल कर दिया, वाक्य पूरा हुआ, इसलिए यहाँ पे हम पूर्ण विराम लगाएँगे। अब आगे कृष्णा सक्षम और सृजन मेला देखने गए, तो यहाँ पे नाम है, तो दो नामों को अलग अलग करने के लिए बीच में हम अल्प विराम यानी कॉमा लगाएँगे। फिर वाक्य पूरा होने पर हम पूर्ण विराम लगाएँगे। निरंतर अध्ययन से ही, यहाँ पे किसी फ़ेमस बात को कही गई है, तो इसलिए यहाँ पे योजक चिन्ह लगा करके डबल कॉमा में इसको हम बंद करेंगे, यानी उद्धरण चिन्ह लगाएँगे इसमें। तो तुम विद्वान बन सकते हो, इसके शुरू में उद्धरण चिन्ह, लास्ट में पूर्ण विराम लगाएँगे। ठीक है बच्चों तो इस तरह से हमने हमने इसमें उचित विराम चिन्हों को लगा करके वाक्य को पुनः पूरा करके लिखा है। अब नेक्स्ट, आओ कुछ करें। अनुच्छेद लेखन, उचित विराम चिन्हों का प्रयोग करके निम्नलिखित अनुच्छेदों को पुनः लिखिए। तो यहाँ पे ये अनुच्छेद दे रखा है, इसको हमें फिर से लिखना है। इसमें जो है अनुच्छेदों में विराम चिन्ह नहीं लगा है, आपको विराम चिन्ह लगा करके लिखना है। तो महात्मा बुद्ध, महावीर स्वामी, सम्राट अशोक, इन नामों के बीच में हम अल्प विराम लगाएँगे। फिर महात्मा गांधी जैसे जैसे यानी जहाँ पर भी किसी एग्ज़ाम्पल को जो है क्लियर करना होता है तो वहाँ पे योजक चिन्ह लगता है, तो योजक चिन्ह यहाँ पे लगा है। महापुरुषों ने मानव को सत्य तथा अहिंसा के रास्ते पर चलने की संदेश।